स्थानीय गोबरा नवापारा में उनतीस लाख पचास हजार दो सौ अस्सी रुपये के सरकारी राशन की हेराफेरी करने वाले दुकान संचालक और उसके सहयोगियों के विरुद्ध प्रशासन ने अमानत में खयानत और धोखाधड़ी का मामला दर्ज कराया है। मिली जानकारी के अनुसार 17 जुलाई 2019 को अभनपुर क्षेत्र की तत्कालीन खाद्य निरीक्षक वीणा किरण साहू ने नवोदय प्राथमिक सहकारी उपभोक्ता भंडार द्वारा गोबरा नवापारा में संचालित दुकान का औचक निरीक्षण किया था। निरीक्षण में भौतिक सत्यापन के दौरान दुकान से सात सौ इकसठ दशमलव चौंतीस क्विंटल चावल, चौदह दशमलव बत्तीस क्विंटल शक्कर, उन्नीस दशमलव पाँच दो क्विंटल नमक कम पाया गया। उस समय इन सभी सामानों की कुल कीमत उनतीस लाख पचास हजार दो सौ अस्सी रुपये थी। दुकान संचालक द्वारा उक्त सभी सामानों की हेराफेरी किया जाना पाए जाने पर 26 जुलाई को उसे कारण बताओ नोटिस जारी किया गया, जिसका उसके द्वारा कोई समाधानकारक जवाब नहीं दिया गया। इसके बाद दुकानदार के इस कृत्य को सार्वजनिक वितरण प्रणाली वितरण आदेश 2016 की धारा पाँच एक तेरह एक दो का उल्लंघन पाया गया, जो कि आवश्यक वस्तु अधिनियम की धारा तीन बटा सात के अंतर्गत दंडनीय है। खाद्य निरीक्षक साहू ने इस जांच प्रतिवेदन के आधार पर एसडीएम अभनपुर सूरज साहू द्वारा वर्तमान सहायक खाद्य अधिकारी केसी थारवानी को थाना गोबरा नवापारा के दुकान संचालक और अन्य संबंधित लोगों के विरुद्ध अमानत में खयानत और धोखाधड़ी का मामला दर्ज कराने निर्देशित किया गया, जिसके बाद शनिवार को थारवानी द्वारा थाना पहुंचकर रिपोर्ट दर्ज कराई गई। पुलिस ने इस मामले में दुकान संचालक मोहम्मद अनस रिजवी और अन्य के विरुद्ध आईपीसी की धारा 409, 420, 34 के तहत अपराध दर्ज किया है। DNX TV के लिए नवापारा राजिम से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।